Hello everyone, welcome to Tejas career academy. Guys आज है थर्ड ऑफ दिसंबर और आज हम देखेंगे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन का। सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चन जो आपका लिखा गया है कि नेशनल पॉल्यूशन डेटा के अनुसार, ध्यान से देखिएगा, national pollution national pollution data के अनुसार, just one minute, national pollution data के अकॉर्डिंग आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। बोला जा रहा है कि नेशनल पॉल्यूशन डेटा के अनुसार राज्य का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? ठीक है, राज्य का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है, यानी कि बात कर रहा है छत्तीसगढ़ के कॉन्टेक्स्ट में। सबसे पहले आपके लिए जानना जरूरी है कि national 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 pollution control day, national pollution pollution control day celebrate कब किया जाता है? तो national pollution control day, national pollution control day second of December को सेलिब्रेट किया जाता है, सेकेंड ऑफ दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। साथ ही साथ इस दिन नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार छत्तीसगढ़ राज्य में, छत्तीसगढ़ राज्य में सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में दुर्ग भिलाई आता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, सबसे प्रदूषित शहरों की सूची में दुर्ग भिलाई आता है। और यहां पर दुर्ग भिलाई में अगर हम बात करें तो पॉल्यूशन का लेवल, पॉल्यूशन का लेवल सबसे ज्यादा है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ के पानी में, यहाँ की नदियों में, जैसे लाइक शिवनाथ नदी की अगर हम बात करें तो शिवनाथ नदी भी पॉल्यूटेड आता है। ठीक है, पॉल्यूटेड की कैटेगरी में रखा गया है, यानी प्रदूषित नदी की एक श्रेणी में रखा गया है। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो 10 लाख आबादी क्षेत्र में, 10 लाख वाले आबादी क्षेत्र में सबसे प्रदूषित शहरों में इसका नाम आता है। ठीक है, दुर्ग भिलाई का सबसे प्रदूषित, तो छत्तीसगढ़ में अगर हम बात करें तो सबसे प्रदूषित शहरों में दुर्ग भिलाई का नाम आता है। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ जो होगा वो आपका होगा ए। ठीक है, क्लियर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन है यहाँ पर आपका, भारतीय खेल प्राधिकरण ने, भारतीय खेल प्राधिकरण ने छत्तीसगढ़ को कितने नए खेलो इंडिया लघु केंद्र की स्वीकृति दी है? इसका मतलब क्या है? Sports authority of India, sports authority of India यानी कि भारतीय खेल प्राधिकरण हाल ही में छत्तीसगढ़ को, अगर आप लोग देखे होंगे तो छत्तीसगढ़ में और छत्तीसगढ़ ओलंपिक चल रहा है, ओलंपिक चल रहा है, तो छत्तीसगढ़ ओलंपिक के साथ साथ छत्तीसगढ़िया ओलंपिक के साथ साथ स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने छत्तीसगढ़ को सात लघु केंद्र, ध्यान रखिएगा, सात खेलो इंडिया लघु केंद्र की स्वीकृति दी है। इसमें से भी अगर कौन-कौन से खेलों की बात करें तो ध्यान रखिएगा जिला वाइज यहां पर साई के द्वारा हर एक जिले को सात लाख रुपए दिए जाएंगे, सात लाख रुपए दिए जाएंगे इसकी शुरुआत करने के लिए। और स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने जिन जिलों का चयन किया है, जिन जिलों का चयन किया है उसमें से सबसे पहला नाम आता है बालोद, ठीक है, बालोद। तो ध्यान रखिएगा बालोद और रायपुर दोनों जिलों में, दोनों जिलों में वेट लिफ्टिंग के लिए, वेट लिफ्टिंग के लिए, वेट लिफ्टिंग के लिए तो दो जिले यहां कवर हो गए। सेकंड आपका आता है दुर्ग, दुर्ग का पाटन कबड्डी के लिए, ध्यान रखिएगा कबड्डी के लिए, कबड्डी के लिए। इसके अलावा अगर हम बात करें तो कांकेर जिला खो खो के लिए, ध्यान रखिएगा कांकेर जिला खो खो के लिए, खो खो के लिए, ठीक है, कांकेर जिला को खो खो के लिए। फिर जब आप जाएंगे रायगढ़ की तरफ तो रायगढ़ जो है आपका बैडमिंटन के लिए, रायगढ़ को बैडमिंटन के लिए, ठीक है, रायगढ़ को बैडमिंटन के लिए। Then after फिर आपका आ जाता है बलौदा बाजार, ठीक है, then after आपका आ जाता है बलौदा बाजार। बलौदा बाजार के साथ साथ हम कंसिडर करेंगे सुकमा को, ठीक है, ध्यान रखिएगा बलौदा बाजार और सुकमा दोनों को फुटबॉल के लिए, बलौदा बाजार और सुकमा दोनों जिलों में फुटबॉल के लिए, सुकमा फुटबॉल के लिए, ठीक है, फुटबॉल के लिए। तो कितने जिले हो गए? दो जिले यहां पे, दो यहां पे, चार, और रिमेनिंग तीन जो है यहां पे सात। इन सात जिलों में खेलो इंडिया, खेलो इंडिया लघु केंद्र की स्वीकृति छत्तीसगढ़ राज्य के खेल प्राधिकरण को, स्पोर्ट्स अथॉरिटी को दी गई है, sports authority of India limited India के द्वारा, यानी भारतीय खेल प्राधिकरण के द्वारा छत्तीसगढ़ के खेल प्राधिकरण को ये सात जिलों में कबड्डी, खो खो, बैडमिंटन, फुटबॉल और वेट लिफ्टिंग, ये पांच कैटेगरी में, पांच कैटेगरी के लिए यहां पे सात जिलों का चयन किया गया है। तो करेक्ट ऑप्शन यहां पर बन जाएगा आपका बी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काले हिरन के संदर्भ में राज्य की स्थिति पर विचार करें तथा सही विकल्प का चयन करें। काले हिरन, ब्लैक बक, ठीक है, क्या नाम है इनका? ब्लैक बक्स नाम है, ठीक है, ब्लैक बक्स बोलते हैं, ठीक है, ब्लैक बक्स, इंग्लिश में ब्लैक बक्स, ठीक है। अगर आपको काले हिरन का याद होगा तो सलमान खान को सजा किसके लिए दी गई थी, याद होना चाहिए आपको, ठीक है। काले हिरन की अगर हम बात करें यहां पर, काले हिरन में अगर आप देखेंगे तो काले हिरन के लिए छत्तीसगढ़ में हम बात करें तो छत्तीसगढ़ में बार नवापारा में, बार नवापारा, बार नवापारा कहां है लोकेशन इसका? महासमुंद एंड महासमुंद और बलौदा बाजार डिस्ट्रिक्ट, महासमुंद प्लस बलौदा बाजार, ठीक है। तो बलौदा बाजार और महासमुंद के इस राष्ट्रीय अभ्यारण्य में काले हिरन के एक झुंड को, काले हिरन जिनकी संख्या 40 थी, 40 काले हिरन को जू से बाहर रखा गया था, जू से निकाल करके जिन मतलब नॉर्मल अगर हम बात करें तो फॉरेस्ट लाइफ में नॉर्मल जंगली जीवन के लिए इनको बारनवापारा राष्ट्रीय अभ्यारण्य में छोड़ा गया था। ये देखने के लिए कि क्या ये सरवाइव कर पाते हैं। प्रॉब्लम होती है कि अगर आप किसी भी किसी भी जानवर को जू में कुछ दिनों तक आप बंद करके रखेंगे और ओपन एरिया में इन्वायरमेंट में अगर आप उनको छोड़ेंगे तो उनके सर्वाइवल की बात आ जाती है। बट यहाँ पर देखा गया कि जब जू से छोड़ते हैं 40 की संख्या में काले हिरन को, तो इनकी संख्या करीब करीब डेढ़ गुना, ठीक है, 1.5 टाइम्स 1.5 टाइम्स इंक्रीज कर गई है। इसका मतलब यह है कि ये जंगल के वातावरण को एडॉप्ट कर चुके हैं। वापस आते हैं हम यहाँ पर। इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो जिस तरीके से कान्हा नेशनल पार्क में पहला प्रयास किया गया था, कान्हा नेशनल पार्क में भी जू से निकाल करके जू से बाहर रखा गया था और कान्हा नेशनल पार्क में रखा गया, ठीक है। कान्हा नेशनल पार्क में भी पहली बार इस टाइप के प्रयोग किए जा चुके हैं वन विभाग के द्वारा। लेकिन जब कान्हा नेशनल पार्क में ये चीजें देखने को मिलती है तभी उसके आधार पर दूसरा प्रयास किया गया था बारनवापारा के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर जब बारनवापारा में रखा गया तो देखी गई ये चीजें कि इनकी संख्या जो है वो one five, one point five times increase कर गई है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है। अब हम आते हैं क्वेश्चन पे। बोला गया है राज्य में काले हिरन की संख्या सर्वाधिक बारनवा राष्ट्रीय बारनवापारा राष्ट्रीय उद्यान में है। ऑब्वियसली पहली बार काले हिरन को छोड़ा ही उस जगह पे गया है, तो पहला स्टेटमेंट करेक्ट है। सेकंड है बारनवापारा में काले हिरन की संख्या 40, काले हिरणों को 40 की संख्या में जू से मुक्त किया गया था, तो ये भी सही है। तीसरा है कान्हा नेशनल पार्क के बाद दूसरा प्रयास है जब काले हिरन को जू से बाहर छोड़ा गया, ये भी सही है। कान्हा नेशनल पार्क कहां पे है? मध्य प्रदेश, ठीक है, मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश। इसके अलावा हाल ही में, हाल ही में दक्षिण अफ्रीका के नामीबिया से, नामीबिया से चीतों को ला करके मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में रखा गया है। और, और पर्यावरण मंत्रालय, पर्यावरण मंत्रालय की बात करें तो पर्यावरण मंत्रालय ने, वन एवं पर्यावरण विभाग ने अपने भारत के केंद्र सरकार के द्वारा फिर से वापस से चीतों की लाने की तैयारी की जा रही है। नामीबिया से और भी चीते लाए जाएंगे इनके सर्वाइवल मोड को देखते हुए, ध्यान में रखते हुए। क्लियर रहेगा। तो Kanha national park, Kanha national के बाद आपका आता है पेंच, पेंच के बाद कूनो, ये सारे के सारे कहां पे हैं? मध्य प्रदेश में। पेंच का कुछ पार्ट आपका महाराष्ट्र वाले एरिया में भी पड़ता है, ठीक है, ठीक है। तो यहां ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट जो हैं ये आपके करेक्ट हैं, तो करेक्ट ऑप्शन यहां पर बन जाएगा आपका डी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है छत्तीसगढ़ राज्य पावर जनरेशन कंपनी के प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? छत्तीसगढ़ राज्य पावर जनरेशन कंपनी। तो सबसे पहले आपको यहां पर जानना यह जरूरी होगा कि जब हमारा छत्तीसगढ़ पावर स्टार्ट हुआ, कंपनी पावर कंपनी जब स्टार्ट हुई तो उस समय हमारे छत्तीसगढ़ में पांच कंपनियां थी, ठीक है। पावर के लिए अगर हम बात करें, पावर कंपनी के पांच सेगमेंट्स थे, ठीक है। कौन कौन सा? Distribution, generation, transmission, transmission, holding, ठीक है, होल्डिंग, और एक आपका Distribution, generation, transmission, holding and power trading की बात करें, ठीक है, ट्रेडिंग की, तो अब सिर्फ इन सभी के मर्जर की बात करें अगर हम, तो मर्जर के बाद अभी हमारे पास ओवरऑल सिर्फ और सिर्फ तीन कंपनियां बच गई है, जिसमें से जनरेशन, डिस्ट्रीब्यूशन और सिर्फ ट्रांसमिशन, ठीक है, ये तीन कंपनियां बच गई हैं, पांच में से तीन। तो हाल ही में छत्तीसगढ़ पावर जनरेशन कंपनी के प्रबंध निदेशक यानी कि एमडी, मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में, मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में संजीव कुमार कटियार को नियुक्त किया गया है। संजीव कुमार कटियार को नियुक्त किया गया है, ठीक है। इससे पहले ये क्या थे? तो कार्यपालक, ठीक है, कार्यपालक यानी कि अगर हम बात करें तो एग्जीक्यूटिव पोस्ट पर थे। अभी इनको चीफ बनाया गया है यानी कि एमडी बनाया गया है। और संजीव कुमार कटियार से जस्ट पहले कौन थे? एनके बिजौरा। तो एनके बिजौरा की सेवानिवृत्ति के बाद संजीव कुमार कटियार को, संजीव कुमार कटियार को छत्तीसगढ़ पावर जनरेशन कंपनी के प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। तो करेक्ट ऑप्शन यहां पर बन जाएगा आपका सी, ठीक है। चलिए इसके साथ साथ आपको एक चीज और याद रखना है कि कोरबा में, कोरबा में 660 मेगावाट का, 660 मेगावाट का दो नए, दो नए पावर, पावर प्लांट स्टैब्लिश किए जाएंगे, ठीक है, पावर प्लांट लगाए जाएंगे, याद रखिएगा। दो नए 660 मेगावाट के नए पावर प्लांट भी लगाए जाएंगे और कोरबा में ही लगाया जाएगा। तो यहां पे करेक्ट ऑप्शन हो गया सी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। रूरल इंडस्ट्रियल पार्क रीपा, ध्यान से देखिएगा, रीपा, रीपा के बारे में यहां पे आपसे बात की जा रही है। रूरल इंडस्ट्रियल पार्क रीपा शुरुआत कब हुई? सेकेंड अक्टूबर, सेकेंड अक्टूबर महात्मा गांधी जी के जन्म दिवस के दिन पर, गांधी जयंती के दिन रीपा की शुरुआत हुई। और क्वेश्चन में पूछा गया है कि रूरल इंडस्ट्रियल पार्क को किस संस्था के सहयोग से उत्कृष्ट बनाया जाएगा। उत्कृष्ट बनाने का मतलब क्या है यहाँ पे? तो एडवांसमेंट दी जाएगी, ध्यान रखिएगा, एडवांसमेंट, एडवांसमेंट देने के लिए रूरल इंडस्ट्रियल पार्क को एडवांसमेंट देने के लिए किस संस्था के साथ एमओयू किया गया है? तो छत्तीसगढ़ राज्य शासन ने हाल ही में हार्वर्ड विश्वविद्यालय के साथ, हार्वर्ड विश्वविद्यालय के साथ एक एमओयू किया है और हार्वर्ड विश्वविद्यालय जो है रीपा को एडवांस बनाने के लिए, रीपा को एडवांस बनाने के लिए, लैब टेक्नोलॉजी बढ़ाने के लिए, तकनीकी रूप से विकसित करने के लिए हार्वर्ड विश्वविद्यालय के साथ एमओयू किया है, सहयोग से बनाया जाएगा। तो करेक्ट ऑप्शन यहां पर बन जाएगा आपका ए। क्लियर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। राज्य में सिंचाई क्षमता को बढ़ाने के लिए, ध्यान से देखिएगा, सिंचाई क्षमता को बढ़ाने के लिए हाल ही में कितने क्षेत्र के लिए पांच योजनाओं को स्वीकृति दी गई है? तो सिंचाई क्षेत्र में अगर हम बात करें इरिगेशन, इरिगेशन, तो अभी तक इरिगेशन का सोर्स क्या है? ट्यूबवेल, ठीक है, ट्यूबवेल, ठीक है, ट्यूबवेल है। उसके बाद फिर कैनाल है। कैनाल के बाद अगर हम बात करें तो सबको यहां पर अगर आप देखिएगा तो सोलर, Solar power operated, solar power operated pump, ठीक है, solar power operated pump use किया जा रहा है। तो इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए हाल ही में राज्य सरकार ने राज्य सरकार ने सिंचाई क्षमता को बढ़ाने के लिए पाँच नई योजनाओं को स्वीकृति दी है। और इन पाँच नई योजनाओं से अगर हम बात करें तो पाँच नई योजनाएँ जो है कैनाल बेस्ड होंगी, ठीक है। कैनाल का मतलब हो गया आपका, अगर आप देखेंगे तो नहरी क्षमता के विकास के लिए, नहरी क्षमता के विकास के लिए, नहरी क्षमता विकास के लिए राज्य सरकार ने पाँच नई योजनाओं को स्वीकृति दी है। और इन पाँच नई योजनाओं में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर टोटल सोलह सौ छप्पन हेक्टेयर, एक हजार छह सौ छप्पन हेक्टेयर के क्षेत्र को सिंचाई सुविधा प्रदान की जाएगी, ठीक है। सोलह सौ छप्पन, एक हजार छह सौ छप्पन हेक्टेयर के क्षेत्र को सिंचाई सुविधा प्रदान की जाएगी। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बनेगा बी। कुल लागत की अगर बात करता है तो कुल लागत जो है यहाँ पर यह आएगा आपका टोटल 90 करोड़ का, 90 करोड़ की परियोजनाओं से ये कैनाल जो है डेवलप किए जाएँगे, स्टैब्लिश किए जाएँगे, बनाए जाएँगे। क्लियर रहेगा? क्लियर रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है संभाग स्तरीय छत्तीसगढ़िया ओलंपिक, संभाग स्तरीय छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का शुभारंभ कब से किया जाएगा? तो आपको पता होना चाहिए छत्तीसगढ़िया ओलंपिक के बारे में कि छत्तीसगढ़िया ओलंपिक में अगर हम देखें तो आपके छह चरण में शुरुआत की जाएगी, ठीक है, छह चरणों में शुरुआत की जा रही है। और इनमें आयु वर्ग की बात करें तो 6 से लेके 40 वर्ष तक के आयु वर्ग के लोग जो हैं इसमें शामिल होंगे, ठीक है, 6 से 40 वर्ग तक के, जिसमें एक होगा आपका ग्राम स्तर पे, एक ग्राम स्तर पे, ग्राम स्तर के बाद फिर विकास खंड, विकास खंड के बाद जिला, विकास खंड के बाद फिर आपका जिला, जिला के बाद फिर आपका संभाग, ठीक है, संभाग, संभाग के बाद फिर आपका राज्य स्तर पर, राज्य स्तर पर, ठीक है, इन पाँच स्तर पे, ग्राम स्तर के बाद फिर आपका जो आता है मितान क्लब, ठीक है, मितान जो आपका ग्रामीण मितान, जो युवा मितान क्लब चल रहा है उसके स्तर पे टोटल छह स्तर की बात करें, छह चरणों में इसको संपूर्ण किया जाएगा। अभी संभाग स्तर पे स्टार्ट होने वाला है और संभाग स्तर की अगर हम बात करें तो संभाग स्तर पे शुरुआत की जाएगी इसकी फिफ्थ ऑफ दिसंबर से। ध्यान रखिएगा पांच दिसंबर से संभाग स्तर पे छत्तीसगढ़िया ओलंपिक का आयोजन शुरू किया जाएगा। तो करेक्ट ऑप्शन यहां पर बनता है आपका सी। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है राज्य के किस स्थान पर थाईलैंड के मत्स्य वैज्ञानिकों के तकनीक के सहयोग से, मत्स्य वैज्ञानिकों के तकनीकी सहयोग से अनुसंधान केंद्र स्थापित की गई है? तो पहली चीज, जब मत्स्य उत्पादन की बात आए, मत्स्य की आए, तो आपको यहां पर याद रखना चाहिए कि छत्तीसगढ़ का मत्स्य उत्पादन के लिए स्कॉच अवार्ड, ठीक है, मत्स्य उत्पादन में अगर हम बात करें तो एक्वा कल्चर याद होगा आपको। एक्वा कल्चर की अगर हम बात करें तो एक्वा कल्चर कंपनी धमतरी के बागौद, को मत्स्य उत्पादन के लिए स्कॉच अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ठीक है, मत्स्य उत्पादन के लिए स्कॉच अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अब इसके अलावा दूसरी चीज आपको याद रखना है कि निजी क्षेत्र का, ठीक है, निजी क्षेत्र में अगर हम बात करें, प्राइवेट सेक्टर की बात करें, तो निजी क्षेत्र का देश का पहला और छत्तीसगढ़ का भी पहला ये ऐसा संस्थान होगा, यानी ऐसा अनुसंधान केंद्र होगा जिसमें विदेशी वैज्ञानिकों के तकनीक को हम लोग एडॉप्ट करेंगे और वो शुरुआत होगा छत्तीसगढ़ में। क्लियर रहेगा। और छत्तीसगढ़ में किस स्थान पे, तो बलौदा बाजार के रामपुर में, ठीक है, बलौदा बाजार के रामपुर में। और टोटल एरिया रहेगी इसकी हंड्रेड एकड़, सौ एकड़ क्षेत्र में मत्स्य अनुसंधान केंद्र स्थापित किया गया है और इसमें अनुसंधान के साथ साथ प्रशिक्षण को भी शामिल किया गया है, रिसर्च के साथ साथ ट्रेनिंग भी शामिल किया गया है। तो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा आपका यहां पर डी। क्लियर है? क्लियर है। मत्स्य उत्पादन में एक चीज आपको और याद रखना है कि राज्य सरकार अभी तक क्या करती थी, जितने भी राज्य के जलाशय थे, जितने भी अगर तालाब के बारे में बात करें तो तालाब और नहर जो थे, इन सभी में इन सभी में अभी तक पट्टे पर दिया जाता, नीलामी पे दिया जाता था। बट इस बार से राज्य सरकार ने इस नीलामी को बदल दिया है और अब इसको 10 वर्ष के पट्टे पर दिया जाएगा। इसमें भी प्रायोरिटी दी जाएगी मछुआरा समाज को, ठीक है, जो मछली पालन जिनका पारंपरिक पेशा रहा है, जिनका हमेशा से अगर हम देखें तो पूर्वज के रूप में या फिर एंशियंट टाइम से जिनका ये पेशा रहा है मछुआरों का, उनको प्रायोरिटी दी जाएगी तालाब और जलाशयों के पट्टे के लिए, ठीक है। तो यहां पर आप ये सारी चीजें ध्यान रखेंगे मत्स्य उत्पादन से रिलेटेड। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में सीआईए सीआईआई द्वारा ठोस अपशिष्ट के बेहतर प्रबंधन के लिए राज्य के किस जिले के नगर निगम को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है? CII CII solid waste management के लिए, ध्यान रखिएगा, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए या फिर कंपोज करने के लिए उसको, ठीक है, कंपोज करने के लिए सीआईए के द्वारा राज्य के राज्य के जगदलपुर, ध्यान रखेंगे आप, राज्य के जगदलपुर नगर निगम को, जगदलपुर नगर निगम को पूरे देश में दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है, दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है देश में। किसके लिए? तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए, ठोस अपशिष्ट प्रबंधन के लिए दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। तो यहां पर आपको याद रखना है बस्तर डिस्ट्रिक्ट पूछा है, that is Bastar, नगर निगम पूछता तो जगदलपुर। क्लियर है? तो करेक्ट ऑप्शन बनता है ए। इसके अलावा जब आप बस्तर की बात करते हैं तो बस्तर में ही आपको एक चीज और याद रखना है कि हाल ही में बस्तर के अरकू वैली क्षेत्र में जैन तीर्थंकरों के पुरानी और प्राचीन प्रतिमाएं मिली है, जिनालय मिला है। साथ ही साथ आप ये भी याद रखेंगे कि बस्तर एकमात्र ऐसा जिला है जहां पे अंतरराष्ट्रीय मानकों के आधार पर बना हुआ एक फुटबॉल मैदान है, फुटबॉल ग्राउंड है, जहां पे सिंथेटिक ग्राउंड बनाया गया है और प्लेयर्स के लिए रनिंग ट्रैक की भी व्यवस्था की गई है इंदिरा प्रियदर्शनी स्टेडियम में। साथ ही साथ आपको यह भी याद रखना है कि बस्तर यूनिवर्सिटी का नाम बदल करके शहीद महेंद्र कर्मा विश्वविद्यालय किया गया। इसके साथ साथ आपको और भी चीजें याद रखनी है, जैसे कांगेर वैली के बारे में।
कांगेर वैली में अभी हाल ही में पक्षी सर्वेक्षण किया गया था। इन सभी चीजों को ग्यारह राज्यों से ग्यारह राज्यों से अंठावन पक्षी विशेषज्ञ बुलाए गए थे पक्षियों के सर्वेक्षण के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीजों को जब आप रिलेट करेंगे तो आपके पास एक अच्छा खासा करंट अफेयर का आइडिया आपको मिल जाएगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, दक्षिण पूर्व मध्य रेल द्वारा, दक्षिण पूर्व मध्य रेल द्वारा राज्य के किन दो स्थानों के बीच रेलवे यातायात को बढ़ाने हेतु एक नई रेलवे सुरंग बनाई जाएगी? अभी तक ध्यान रखिएगा, ACCR south east central railway, south east central railway देश का सोलहवां जोन, बिलासपुर मुख्यालय, ठीक है, बिलासपुर मुख्यालय। इसके अलावा सबसे बड़ा फ्रेट कॉरिडोर, सबसे बड़ा फ्रेट कॉरिडोर, ठीक है, सबसे बड़ा फ्रेट कॉरिडोर, फ्रेट कॉरिडोर। इसके अलावा देश का सबसे लंबा रेल चलाने वाला सुपर वासुकी, शेषनाग, ये सब सुपर वासुकी की अगर हम बात करें तो कहां से कहां तक चलाया गया? कोरबा के गेवड़ा से लेकर के अगर हम बात करें, कोरबा के कोरबा से लेकर के आपके दुर्ग जिला राजनांदगांव से रसमड़ा तक, ठीक है। इन सभी में अगर हम देखेंगे तो फ्रेट कॉरिडोर के नाम से एसीसीआर को जानते हैं। और एसीसीआर में अगर आप देखिएगा तो साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे का सातवां सुरंग बनाया जाएगा राज्य में, सातवां सुरंग राज्य में बनाया जाएगा। और जब बात की गई है कि किन दो स्थानों के बीच, तो इन दो स्थानों के बीच में ऑलरेडी पहले से दो सुरंग बनाए जा चुके हैं, दो टनल ऑलरेडी प्रेजेंट है। और ये जो तीसरा टनल जो बनेगा ये सबसे लंबा होगा, लार्जेस्ट होगा या लॉन्गेस्ट होगा, सॉरी लॉन्गेस्ट होगा, सबसे लंबा होगा। और इससे कनेक्ट किया जाएगा पेंड्रा रोड को बिलासपुर से, ठीक है। पेंड्रा और बिलासपुर के बीच में सातवां सुरंग बनाया जाएगा राज्य में, जिसमें अगर आप देखेंगे तो लार्जेस्ट होगा, ये लॉन्गेस्ट होगा, ठीक है, सबसे लंबा सुरंग। तो करेक्ट ऑप्शन बन जाएगा बी। गाइस ये था आज का सेशन। अब बारी आपके स्टूडेंट धर्मा की, जहां पे क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। तो आज का क्वेश्चन है यहां पर ध्यान से देखिएगा, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने मंकी पॉक्स का नाम बदल करके क्या रखने की घोषणा की है? World health organisation, world health organisation ने मंकी पॉक्स, अभी हाल ही में बीमारी चली थी मंकी पॉक्स, टोमेटो फ्लू, बहुत सारी बीमारियां आपको वायरस के थ्रू देखने को मिली होंगी। तो मंकी पॉक्स का नाम बदलने के लिए, नाम बदलने के लिए घोषणा की गई है यूनाइटेड नेशन के द्वारा, और इसका नाम क्या रखा जाएगा ये आपसे पूछा गया है। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। क्लियर है? तो आज का सेशन इतना ही, मिलते हैं बहुत ही जल्द हम लोग नेक्स्ट और नए सेशन में। बने रहिए TEJAS CAREER ACADEMY के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। साथ ही साथ गाइज आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट ये है कि जितने भी CGPSC के एस्पिरेंट्स हैं, टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो चुका है, फोर्थ ऑफ दिसंबर से शेड्यूल आ चुका है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक नंबर दिखेगा, आप वहां पे कॉल करके टेस्ट सीरीज के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। साथ ही साथ ऑफलाइन मोड में डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं। अगर हम बात करें टीचर्स की या फिर केंद्रीय विद्यालय संगठन का अभी वैकेंसी आया है, उसके लिए भी टीचर का एक अलग बैच चल रहा है ऑलरेडी। आप उस रनिंग बैच में टीचर के लिए अगर आप यहां पर प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप बिल्कुल उस बैच को आप ज्वाइन कर सकते हो। क्लियर? चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्द। Thank you so much.